जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय मां chanderbadni। मित्रों, chanderbadni bhakti ras channel के माध्यम से मैं पंडित दीपक उपाध्याय देवभूमि उत्तराखंड से आपके अपने चैनल chanderbadni bhakti ras channel में आप सभी का स्वागत करता हूं और आद्य शक्ति मां भगवती जगत जननी से करबद्ध प्रार्थना करता हूं कि माता रानी आपके समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करें, आपके जीवन के समस्त विघ्न बाधाओं का हरण करें और आपके जीवन में मंगल ही मंगल हो, यही माँ भगवती से करबद्ध प्रार्थना करता हूँ। तो मित्रों, chanderbadni bhakti ras channel के माध्यम से आज का जो हमारा वीडियो होगा वह होगा 24 मार्च 2023 का दैनिक राशिफल और बात करेंगे dainikpanchang की, राहु काल और शुभ मुहूर्त के भी आपसे बात करेंगे। तो आप सभी लोग जो हैं वीडियो में अंतिम तक अवश्य बने रहें, वीडियो को अपने इष्ट मित्रों के साथ शेयर जरूर करें। जो पहली बार हमसे जुड़ रहे हैं कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आगे आने वाली वीडियो जो है वह समय समय तक आप तक पहुंचती रहें और आप हमारे वीडियो से लाभान्वित होते रहें और सनातन धर्म से संबंधित जानकारियां आपको समय समय पर प्राप्त होती रहें। तो बात करते हैं 24 मार्च 2023 के dainikpanchang की। तो 24 मार्च 2023 को तिथि रहेगी तृतीया तिथि, शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि रहेगी। नक्षत्र की बात करें तो अश्विनी नक्षत्र होगा, करण होगा गरकरण, पक्ष होगा शुक्ल पक्ष, वार होगा शुक्रवार, योग होगा वैघृति योग और सूर्योदय जो है वह सुबह छह बजकर के चौबीस मिनट पे सूर्य भगवान उदय होंगे। और सूर्य अस्त की बात करें तो सूर्य अस्त जो है वह छह बजकर के तीस मिनट जो है सायकालीन को होंगे। चंद्रमा जो है वह मेष राशि में रहेंगे। और बात करें राहु काल की, जिस राहु काल में कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए तो वह राहु काल होने वाला है दस बज के छप्पन मिनट से लेकर के बारह बज के सत्ताईस मिनट तक। तो यह राहु काल का समय होगा। इस समय पे कोई भी शुभ कार्य आपको नहीं करना है और कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। बात करें विक्रम संवत की तो 2080 विक्रम संवत होगा, शक संवत जो है 1944 और महीना जो है चैत्र मास होगा। मुहूर्त की बात, शुभ मुहूर्त की बात करें तो शुभ मुहूर्त जो है अभिजीत मुहूर्त की बात करें तो अभिजीत मुहूर्त जिस मुहूर्त, जिस मुहूर्त में आप नया कार्य प्रारंभ कर सकते हैं या जिस कार्य से आपको अधिक समय तक लाभान्वित होना है तो आप उस कार्य को इस शुभ मुहूर्त में प्रारंभ कर सकते हैं। तो वह अभिजीत मुहूर्त होगा बारह बज के तीन मिनट से लेकर के और बारह बज के इक्यावन मिनट दिन तक वह अभिजीत मुहूर्त होगा। तो इस अभिजीत मुहूर्त में आप कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ कर सकते हैं, कोई भी नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं दैनिक राशिफल की। 24 मार्च 2023 मेष राशि से लेकर के मीन राशि के जातकों के लिए कैसा। तो बात करते हैं सर्वप्रथम मेष राशि के जातकों की।
तो रहने वाला है।
तो मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन जो है वह मिला जुला रहने वाला है।
आपको यदि किसी बात के लिए उलझन आज हो, किसी बात में कोई उलझन हो, तो आप उस काम को बिल्कुल आज आपको नहीं करना है, उस कार्य को आप छोड़ दें। रचनात्मक कार्य में आज सुधार होता हुआ दिख रहा है और आपको रक्त संबंधी रिश्तों में भी आज मजबूती आएगी, लेकिन आपकी पुरानी गलती लोगों के सामने आज उजागर हो सकती है, लोगों के सामने आज आ सकती है। आपको आपके तेज को देखकर कार्य क्षेत्र में जो शत्रु हैं आपके आपस में लड़कर ही नष्ट हो जाएंगे, ऐसा आज आपकी कुंडली में योग बन रहे हैं। आपको कोई काम जो है माता पिता की बिना मर्जी के नहीं करना है। अगर आप माता पिता की मर्जी के बिना कोई कार्य करते हैं तो आपको उस कार्य में नुकसान के हो सकता है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। यदि आपने किसी प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लिया था तो उसमें आपको आज जीत अवश्य मिल सकती है, उसमें आज आपको जो है अच्छा लाभ मिलता हुआ दिख रहा है और उसमें आप जो है जीत हासिल कर सकते हैं। अब बात करते हैं वृष राशि के जातकों की कि वृष राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है 24 मार्च 2023 का दिन। तो वृषभ राशि के जितने भी जातक हैं, आज का दिन आपके लिए जो है ऊर्जावान रहने वाला है और कार्य क्षेत्र में जो है आप कुछ नया करने की कोशिश भी करेंगे। आज जो है कुछ नया करने की कोशिश आप कार्य क्षेत्र में अपने कर सकते हैं, जिससे आपको लाभ भी होता हुआ दिख रहा है। आप अपने व्यवहार से आज लोगों को अपनी ओर आकर्षित करने में भी कामयाब रहेंगे। आपकी किसी आपका जो कोई पुराना मित्र है, किसी पुराने मित्र से लंबे समय के बाद आज मुलाकात भी आपकी होगी, जिससे आपको कोई महत्वपूर्ण सूचना मिलने को भी मिल सकती है। अपने मित्र से कोई महत्वपूर्ण सूचना आपको प्राप्त हो सकती है। जो लोग प्रेम जीवन जी रहे हैं उन्हें परिवार के सदस्यों द्वारा विवाह की मंजूरी भी आज आपको मिल सकती है, जिससे आपका परिवार का जो माहौल है वह खुशनुमा बना रहेगा। आपके परिवार में जो है खुशियां बढ़ती हुई दिख रही है। तो वृष राशि के जातकों के लिए अच्छा दिन होने वाला है। अब बात करते हैं मिथुन राशि के जातकों की। तो मिथुन राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा 24 मार्च 2023 का दिन। तो आज का दिन जो है मिथुन राशि के जातकों के लिए आय के अनेक स्रोत आपके बनते हुए दिख रहे हैं और व्यावसायिक गतिविधियों में भी आपके लिए आज का दिन बेहतर होने वाला है। आपने पुराने निवेश से आपको अच्छा लाभ मिल सकता है। जो कोई पुराना निवेश आपने करा था उससे अच्छा लाभ आपको प्राप्त होता हुआ दिख रहा है। यदि किसी को आपने धन उधार दिया था तो वह भी आज आपको वह धन वापस दे सकता है। आप अपनी सुख सुविधाओं के कुछ आप जो आज के दिन जो है कुछ सुख सुविधाओं की कुछ वस्तुएं आज आप खरीदारी कर सकते हैं, खरीद सकते हैं, पर उस पे आपको थोड़ा सा ध्यान भी देना है। जो वस्तुएं आप खरीदें उन पे कुछ ध्यान भी आपको देना है। कामकाज की तलाश में जो इधर उधर भटक रहे थे मिथुन राशि के जातक, तो उन लोगों को कोई शुभ सूचना मिलने के भी आज संकेत हैं, कुछ शुभ समाचार भी आपको मिल सकता है। आपके घर परिवार में चल रहा जो लड़ाई झगड़ा है वह आपके लिए सिरदर्द भी आज बन सकता है, तो इस बात का आपको रखना है ध्यान। अब बात करते हैं कर्क राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा तेईस 24 मार्च 2023 का दिन। तो कर्क राशि के जितने भी जातक हैं, आज का दिन आपकी पद प्रतिष्ठा में वृद्धि लेकर आने वाला दिन है और शासन प्रशासन का भी आपको पूरा लाभ मिलता हुआ दिख रहा है। शासन प्रशासन का पूरा लाभ आपको प्राप्त होगा और आप किसी नए पद को पाकर भी प्रसन्न होंगे। कोई अच्छा पद, नया पद आपको प्राप्त होता हुआ दिख रहा है। जो लोग किसी काम के पूरा न होने के कारण परेशान चल रहे थे कर्क राशि के जातक, तो उनका वह काम भी अब आसानी से पूरा होता हुआ दिख रहा है। घर परिवार के लोग आपके लिए जो है, आपके घर परिवार के जो लोग हैं, आपके दिए गए सुझावों का पूरा मान रखेंगे। जो भी सुझाव आप उनको देंगे उनका पूरा मान सम्मान करेंगे। लेकिन आपको जो है किसी सदस्य के से आपने जो वादा किया है, किसी सदस्य से जो किया हुआ आपका वादा था, उस वादे को आपको पूरा करना आज होगा। संतान को यदि आप कोई जिम्मेदारी देंगे, अपनी संतान को अगर कुछ जिम्मेदारी आप देते हैं तो वह उसे समय रहते पूरी करते हुए दिख रहे हैं, जिससे आपको भी खुशी मिलते हुए दिख रही है। आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है मिथुन राशि के, कर्क राशि के जातकों के लिए। अब बात करें सिंह राशि के जातकों की, तो सिंह राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा 24 मार्च 2023 का दिन। तो आज का दिन जो है सिंह राशि के जातकों के लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आने वाला दिन है। आपको आज कोई लंबी दूरी की यात्रा पर जाने का भी मौका मिलेगा और कुछ मनोरंजन की गतिविधियां भी आपके बढ़ते हुए दिख रही हैं। आपकी जो आय है, आय बढ़ने से आपका मन प्रसन्न रहेगा। आय आपकी बढ़ती हुई दिख रही है, जिससे आप जो है प्रसन्न रहने वाले हैं। लेकिन आप भाइयों के साथ किसी अनबन को लेकर आज परेशान हो सकते हैं। अपने भाइयों के साथ कोई अनबन आपकी चल रही थी, उससे थोड़ा सा आज आप परेशान रहेंगे, जिससे आपका कार्य करने में भी मन नहीं लगेगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। काम को लेकर आप लापरवाही बिल्कुल आपको नहीं करनी है। जो काम है उसे पूरे आप जो है उस कार्य को पूर्ण भक्ति के साथ में करें, कोई लापरवाही उस कार्य में न करें, नहीं तो बाद में आपको कोई समस्या उत्पन्न हो सकती है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। बात करते हैं कन्या राशि के जातकों की, तो कन्या राशि के जातकों का दैनिक राशिफल 24 मार्च 2023 का क्या कहता है। तो कन्या राशि के जितने भी जातक हैं, आज का दिन जो है आपके लिए कोई निर्णय जल्दबाजी में लेने से बचने के लिए रहने वाला है। कोई कार्य, कोई निर्णय आप जल्दबाजी में बिल्कुल भी ना लें और किसी जोखिम भरे काम में भी आज आपको हाथ नहीं डालना है।
आपको घूमने फिरने के दौरान कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होते हुए दिख रही है, लेकिन आप जो हैं परिजन की सलाह पर आगे बढ़ेंगे, अपने परिवारजनों की सलाह पर आगे बढ़ेंगे तो आपके लिए बेहतर होता हुआ दिख रहा है। किसी से भी बातचीत करते समय आप उसे अपने मन की सारी बात बिल्कुल भी ना बताएं, नहीं तो वह उसका फायदा उठा सकता है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। काम का बोझ बढ़ने से आप थोड़ा सा परेशान भी रहेंगे, लेकिन फिर भी आप उससे घबराएंगे नहीं। इस बात को आपको समझ लेना है और आज बिल्कुल भी घबराना आपको नहीं है। बात करते हैं तुला राशि के जातकों की, तो तुला राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है 24 मार्च 2023। तो तुला राशि के जितने भी जातक हैं, आज का दिन दाम्पत्य जीवन जी रहे लोगों के लिए खुशहाली लेकर के आने वाला दिन है, क्योंकि जीवन साथी की तरक्की देख करके आपको प्रसन्नता होते हुए दिख रही है। आप प्रसन्न रहेंगे और कार्य क्षेत्र में आपको कुछ गुप्त जो आपके शत्रु हैं, गुप्त शत्रुओं से आपको सावधान रहना होगा। और सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत जो लोग हैं उनको अपने किसी साथी के कारण आज असुविधा होते हुए दिख रही है, क्योंकि वह उनके बनते कामों में कुछ अड़चने उत्पन्न कर सकता है या उन कार्यों को अटकाने की कोशिश कर सकता है। नेतृत्व क्षमता को बल मिलेगा आज के दिन तुला राशि के जातकों को, और लाभ बढ़ने से जो है आप प्रसन्न भी आज के दिन रहेंगे। लेकिन आप जल्दबाजी आपको किसी भी कार्य में बिल्कुल नहीं करनी है, नहीं तो कोई गलती आपसे हो सकती है जो आगे आपको समस्या बढ़ा सकती है। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि किसी भी कार्य में बिल्कुल आपको जल्दबाजी नहीं करनी है। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि के जातकों की, तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है 24 मार्च 2023 का दिन। तो वृश्चिक राशि के जितने भी जातक हैं, आज का दिन सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों के लिए अच्छा रहने वाला दिन है, शुभ रहने वाला है। और आपको जो है उम्मीद से ज्यादा धन मिलने से आप प्रसन्न रहेंगे। धन की प्राप्ति आपको उम्मीद से ज्यादा होगी, जिससे आपको प्रसन्न रहेंगे। यदि आपके कामों में कुछ अवरोध आ रहे हैं, कोई कार्य जो है आपके रुक रहे हैं, कुछ अवरोध आपके कार्यों में आ रहे हैं, तो वह भी आज आपके दूर होते हुए दिख रहे हैं। जो भी अवरोध है वह दूर होते हुए दिख रहे हैं। आप अपनी सुख सुविधा की कुछ वस्तुओं की खरीदारी करने में अत्यधिक धन व्यय कर सकते हैं, अत्यधिक जो धन है वह खर्चा कर सकते हैं। तो इस बात का थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। यदि आपने अपने कुछ कामों को कल पर टाल रखा था तो आपको उन्हें पूरा अवश्य करना चाहिए, कल पर उनको बिल्कुल नहीं टालना है। कार्य क्षेत्र में आप जो है अत्यधिक मेहनत न करें, तभी आपके रुके हुए काम भी पूरे होते दिख रहे हैं। कार्य क्षेत्र में आपको जो है अत्यधिक मेहनत करने की आवश्यकता है, तभी जो आपके रुके हुए कार्य हैं वह आपके पूर्ण होते हुए दिख रहे हैं। तो आपको आज मेहनत अत्यधिक करनी होगी।
बात करें धनुराशि के जातकों की, तो धनुराशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है 24 मार्च 2023 का दिन। तो धनुराशि के जितने भी जातक हैं आज का दिन आपके लिए प्रसन्नता दिलाने वाला दिन रहेगा। और जो विद्यार्थी हैं, विद्यार्थियों को बौद्धिक और मानसिक बोझ से आज छुटकारा मिलता हुआ दिख रहा है और आप मन के रिश्ते पर पूरा ध्यान रखेंगे। और लेकिन आज आपके दिन आपको क्या करना है, आज जीवन साथी से कहा सुनी के दौरान ऐसी कोई बात आपको नहीं करनी है जो आपके जीवन साथी को परेशान करे और उसके कारण आपको भी परेशान होना पड़े। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। यदि आप किसी से धन उधार लेने की सोच रहे हैं तो वह भी आपको आसानी से आज के दिन मिल जाएगा। कला कौशल में सुधार आएगा और आर्थिक लाभ में भी वृद्धि होते हुए आज दिख रही है। महत्वपूर्ण जो मामले हैं, महत्वपूर्ण मामलों में आप आज आगे बढ़ेंगे और संतान पक्ष की ओर से आपको कोई खुशखबरी सुनने को भी मिल सकती है। तो आज का दिन जो है धनुराशि के जातकों के लिए भी अच्छा होने वाला है। बात करें मकर राशि के जातकों की, तो मकर राशि के जितने भी जातक हैं उनके लिए कैसा रहेगा 24 मार्च 2023 का दिन। तो मकर राशि के जितने भी जातक हैं आज का दिन आपको जल्दबाजी में किसी काम को भी करने से बचना होगा। कोई भी कार्य जल्दबाजी में बिल्कुल ना करें और किसी बाहरी व्यक्ति के मामले में आज जो है आपको बिल्कुल भी हस्तक्षेप नहीं करना है, नहीं तो आपके लिए समस्या उत्पन्न हो जाएगी। पारिवारिक मामलों में आप स्पष्टता बनाए रखें। परिवार के जो मामले हैं उनमें बिल्कुल स्पष्टता आपको बनाए रखनी है। आपको आज कुछ बेवजह की वस्तुओं की खरीदारी पर भी बल देंगे। कोई ऐसी बेवजह की वस्तुएं हैं जिन्हें खरीदने पर आप आज बल देंगे और घर परिवार में लोग आपकी बात का पूरा मान सम्मान आज के दिन रखेंगे, जिससे आप जो हैं आज प्रसन्न रहने वाले हैं। यदि आपसे कोई गलती हुई है तो आपको उसके लिए माफी भी मांगनी पड़ सकती है और माफी आपको मांगनी भी चाहिए। पिताजी के लिए आप कोई उपहार लेकर भी आज के दिन आ सकते हैं। आप अपने पिताश्री के लिए कोई अच्छा सा उपहार भी आज खरीद सकते हैं। बात करेंगे कुंभ राशि के जातकों की, तो कुंभ राशि के जातकों का लिए कैसा कैसा रहेगा 24 मार्च 2023 का दिन। तो कुंभ राशि के जितने भी जातक हैं आज का दिन आपके लिए आलस्य भरा रहने वाला है और आपकी सुख सुविधाओं में वृद्धि होने से आपके अंदर आलस्य भरा रहेगा, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। भाईचारे को बढ़ावा मिलता हुआ दिख रहा है और किसी सरकारी योजना में धन लगाने से जो है आपको अच्छा लाभ भी आज के दिन मिल सकता है। यदि आपको कोई जिम्मेदारी सौंपी जाए तो आप उसे कल पर आपको बिल्कुल नहीं टालना है। माता पिता के आशीर्वाद से आपके कोई आपका जो कोई रुका हुआ कार्य था वह रुका हुआ कार्य आपका आसानी से बन सकता है। आप यदि किसी यात्रा पर जाने की तैयारी कर रहे हैं तो फिर वाहन आपको बहुत सावधानी से चलाना है, इस बात का ध्यान रखना है। अगर आप वाहन आसान जो है आराम से नहीं चलाएंगे तो कोई दुर्घटना भी होने के योग बन रहे हैं, इसलिए आपको सावधानी रखनी है और सावधानी से आपको वाहन चलाना है। इस बात का आपको विशेष ध्यान आज के दिन रखना होगा। अब बात करते हैं मीन राशि के जातकों की, जो अंतिम राशि है मीन राशि। तो मीन राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है 24 मार्च 2023 का दिन। तो आज का दिन जो है मीन राशि के जातकों के लिए मिला जुला फलदायक होने वाला है। मिला जुला फल आपको आज के दिन मिलने वाला है। आपके घर में कोई अतिथि का आगमन हो सकता है और आपके घर में कोई अतिथि आने आगमन होने से आप थोड़ा सा परेशान आज आप रहेंगे और आपको किसी यात्रा पर जाने का भी आज आपको मौका मिल सकता है। लेकिन जन कल्याण की भावना से आज जो है, आज जन कल्याण की भावना आज आपके अंदर बनी रहेगी कि जन कल्याण की भावना से आप जो है, आप आज का दिन जो है जन कल्याण की भावना आपके मन में रहेगी। जन कल्याण करने की आज आप सोचेंगे और वह भावना आज आपके अंदर बनी रहेगी। आपको आज जो है लोगों की गलती को बड़प्पन दिखाते हुए माफ करना होगा। बड़प्पन दिखा करके सबकी गलतियों को माफ आज करना है। कारोबार की गति, कारोबार जो है आपका उसमें आज तेजी आ सकती है। आपका मन जो है जब कारोबार तेजी आएगी कारोबार में तो आपका मन प्रसन्न रहेगा। संतान से आपकी किसी बात को लेकर कुछ कहा सुनी भी आज के दिन हो सकती है और परिवार में छोटे बच्चे आपसे कुछ फरमाइश भी कर सकते हैं। जो आपके परिवार में छोटे बच्चे हैं वह कुछ फरमाइशें आज के दिन आपसे कर सकते हैं। मेष राशि से लेकर के मीन राशि के जातकों का दैनिक राशिफल और dainikpanchang की जानकारी आज के वीडियो के माध्यम से आप सभी को अवगत कराई। तो आज का वीडियो आपको हमारा कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर हमें अवगत कराएं। वीडियो आपको अच्छा लगा तो अपने इष्ट मित्रों के साथ शेयर जरूर करें। जो पहली बार हमसे जुड़े हैं कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आगे आने वाले वीडियो समय समय अनुसार आप तक पहुंचते रहें। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। पुनः अगले वीडियो में आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए जय श्री राधे, हर हर महादेव शंभु।